अब अगला topic हम पढ़ेंगे Aluminium industry के भार हमें, ठीक है na, Aluminium is smelting का topic है, इसका मतलब क्या है, कि Aluminium की जो seeds होती है, वो कैसे हम उसको produce करेंगे, उसके भार में पढ़ेंगे, ठीक है, तो इंडिया में देखते हैं, कि Aluminium smelting is the second most important इससेस्टीन इंडिया तो से कंड मोस्ट सभॉलिबेंट मैटलर्चील इंडिस्टी मला मेटल्स है में उचेज रीलेटर उज्हाी दासटी है इज और फ recognition फे अलुमिनियों परवैंस पर त्थिसके पालब इंडिस्टी फोल देनों इंडिश्टी इतनी इंपॉर्टेंट क्यों हो गई इंडिया में सबसे पहले क्या है यह बहुत ही हल्की है ना हमको गुट्स देती है प्रोड़क्ट देती है इसकी जो क्वालिटी होती है बहुत अच्छी होती है रजिस्टेंट को रोजन इसमें जंग कम लगता है तिक है इसमें जंग बहुत ही कम लगता है तिक है और यह दूसरे मिटल के साथ भी क्या होता है और यह दूसरे मिटल के साथ भी क्या है ओनियुंट कर जाता है अब इसका यूजेर का है कौन कौन सी प्रोड़क्ट हम बना सकते है को सब्सक्राइब करके कुछ हमारे पास एयर क्राप्ट के पार्ट्स बना सकते हैं यह कहते हैं कि इसकीte के सब्सिट्यूट में होगे कैसे के स्टील के सब्सिट्यूट में हो गए कैसे इस वसकमझा recruer रहे हीज रहें हों आप फ्रग में अगे सब्सिट्तिहुंट में हो गये कैसे क्योंकि कॉपर और जिंक एन लेड इन नंबर ऑफ इंडस्ट्री क्योंकि इसकी पॉपलेटर बढ़ गए क्योंकि स्टील की जगा हम अलुमिनियूम का यूज कर सकते हैं क्योंकि यह बहुत लाइट होती है और रेजिस्टेंट से कोरोजन होती है गुड कंडक्टर फीट होती है और जैसे कि कुछ एरियाज है ओडिशा के बेश्ट मंगार केरल उत्तर प्रदेश यह चत्तिजगाड महराष्ट हो गया तमिल्लाडू हो गया यह सारे रिजन क्या है एलुमिनियूम के लिए एलुमिनियूम के लिए इंडस्टी के लिए बहुत ही अच्छी माने जाती है ठीक अगे पर अगे बढ़ते हैं देखते हैं इसके बारे में अब अलमिमिनियूम के लिए जो बेसिक रा मटेरियल है उसको अंपने बोलते हैं बॉकसई थों सारे एलुमिनियम को बंते का से बंते हैं बॉक्साइट गया है एक ओर है ठीका न तो हम पूशकते हैं विच इद रॉमाटियल के वी जूच फॉर कि आब्र और यह क्या होता है बहुत बलक्य होता है ठीक एन I'm from that करना टाइक किसे ने फिसके नियृमिनिय का प्रृड़क्ट बना सकते कि सब्सक्राइब क्या है regular supply of electricity ठीक ना and as your source of raw material at minimum cost are the prime factor for the location of industry the aluminum industry को location के लिए कुण कुण से factor की ज्यादा जरुत परती है the most two important factor for the location of industry is the raw material should be provided at the minimum cost ठीक ना raw material जो भी होगा ज्यसे वॉक्साइट या ना अल्मुनियम इंडस्टी को raw material है तो वह बहुत ही minimum cost पे available होनी चाहिए पहली बात ही है और continuous supply of electricity होनी चाहिए क्योंकि aluminum smelting का होगी जब वो पूरी plant electricity supply पे डिपेंड करती है ठीक ना एक्टिश अप्लाई जितनी अच्छी होगी continuous होगी उतनी अच्छी यह इंडस्टी बर्क करेंगे ठीक है कि अब यहां मेनिफेक्ट्रिंग दिखाया है कि प्रोसेस कितने प्रोसेस है मेनिफेक्ट्रिंडस्टी में ठीक है ना aluminum industry में process क्या है सबसे पहले क्या करेंगे raw material है जो कि हमारी बॉक्साइट होती है ठीक है बॉक्साइट को क्या करें हम ट्रांस्पोर करेंगे rail और शीप के तुरू कहां पर जब उसको सेंड करते हैं तो वहां से पूरा aluminum content बाहर हो जाता है ठीक है ना aluminum का मतलब हो गया कि only the aluminum parts remains out there and other material would be discarded out ठीक है उसके बाद क्या आया कि bulk or ship to the site ठीक है अब यहां चेका जो भी यहां पे बॉक्साइट है वह हमको ship करना पड़ेगा कहां पे इस melter पे अलुमिनियम इस melter पे ठीक है ना यहां पर हमको क्या चाहिए कोईला चाहिए ठीक है ना कोईला चाहिए जिसे कि हम इस melting कर सकते हैं उसमें iron उसमें उसकी melting कर सकते हैं जिसे heat प्रवाइड करेंगे तो यहां पर हमको क्या मिलेगा है एक मॉल्टेन अलुमिनियम मिलेगा जिसको में सीट के फॉर्म में डवलब कर लेंगे ठीक है कि यह सारे प्रोसेस होते हैं नेक्स्ट हम पढ़ेंगे जो जोट केद्ध आर में बारे में त्युका नाकि नंत जरे नहीं इस्का ज्यादा योजोती थी क्योंकि पुरा क्यूंकि इसकाइबलब्मेंट नहीं हुआ था लेकिन आपके समय में इंडिया में यह fast growing and diversifying industry है बहुत तेजी से बढ़ रही है और बहुत सेक्टर को सपोर्ट करती है diversified sector माने जाती है इसका GDP में कितना contribution है 3% पूरे world में और Asia में देखते हैं इंडिया का position third largest है और चेमिकल प्रोड़क्स बनाने में चेमिकल बनाने में एस्या में और 12th प्लेस है पूरे वाइड में चेमिकल इंडिया में और बड़ी भी है और बड़ी भी है और लार्ज भी है ठीक है कि कीमिकल इंडेस्ट्य यहां बहुत थैप ऑप जो केमिकल से बना जाते हैं जैसे इन और गेनिक हो गया और और ऑठीक स्थे नहीं जया पर ऐने इन भी केमिकल्स हम डराइब कर रहा है और लिविंग तिंग एडिन उन्येजिक आफ़ आइज रिप्ले ननिंग नाविंग इडिस्येस बनाने में, पेंट बनाने में यूज करते हैं. अइन्टिक है? नइटरिक अचीड होता है, अल्काली सोडा होता है, इसमें हम लोग ग्लास शोप और डिटरजन बनाते हैं, सावम बनाते हैं, शरह बनाते हैं. पेपर इंडेस्टी को भी यह अपना raw material send करता है कि वाई डू यू थिंग इट इस सो विकाज ऑर्गेनिक केमिकल जो होते हैं इंक्लूद पेट्रोकेमिकल्स पेट्रोकेमिकल्स जो हमको नेचर से मिलता है इसलिए हम लोग इसको ऑर्गेनिक केमिकल बोल सकते हैं इसमें किसक प्रोड़केमिकल्स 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 के जवबद पढ़ती है तो यह केमिकाल सुमको त्थि से मिल जाती है नेस्ट messages इंपोर्टेंट इंडस्टी से इंडस्टी ही रबुपोर्टेंगे फोटिर प्रोडर्प्रेक्ट अब्रणेकर से मिलें हमको फर्टिल financier की वह बढगी व्यूदत पती हुई теп लेकिन गय नाइटरोजेनाश फर्टिलाइजर के एराउंथ भेजन कि ना, Nitrogen Fertilizer का मुचलब हो गया, ऐसा Fertilizer जो जिसमें Nitrogen content बहुत जादा हो, और हमको मालूम के Nitrogen जो होता है, वो very important for the growth of plant, किसी भी प्लांट जैसी चीजों को गाने के लिए हमको Nitrogen की जवबत बहुत होती है, और हमारे atmosphere में 78% of the gas, 78% of the gas is Nitrogen, but the plant cannot use that atmospheric nitrogen directly they went to the process of nitrogen fixation with the help of bacteria and fungi तो जो atmospheric nitrogen हो उसको हमनो direct use ने कर सकते हैं उसको use करने के लिए हमको nitrogen fixation process की जड़ परती है और कुछ अलग fertilizer भी बनाते हैं phosphate का phosphorus का use करके जो fertilizer बनाते हैं इसको phosphatic fertilizer बोलते हैं ammonium phosphate ठीक है ठीक है यह सारे fertilizer होते हैं जिसमें combination होना चाहिए nitrogen phosphate और potassium का combination होना चाहिए जिससे की अच्छा हमको fertilizer मिल जाए ठीक है ना थार्ट डेट पोटास इस entirely imported है ठीक है nitrogen और potassium जो है हमको अपने इंडिया में अच्छा quantity में मिल जाती है लेकिन जो हमारा third requirement है जो की पोटास है वह हमको एंटारिली अमलो इंपोर्ट इंपोर्ट करते हैं कि इंडिया इस ताल ग्राज़र प्रोडीशर अव दह नाइत्रोजन नाइत्रोजनस fertilizer ठीक है क्यों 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 देखते है एंडिया में 57 फसेलाइजर यूनिट्स हाना और मेनिफेक्ट्रिंग नाइट्रोजेनस ऐनर कॉम्पलेक्स नाइट्रोजेनस फेर्टिलाइजर , 57 विसके प्लान्ट है फेर्टिलाइजर फेर्ट्री ऑ्टिक 257 सेवन हैAmerica एवार पर नाइट्रोजन नाइट्रोजेनस फेर्टिलाइजर बनाती है , 29 युरिया बनाती यह जो इस फर्टिलाइजर इंडस्टी में काम करती है वह हमार क्या है अजारिया में गुजरात में इस्टेब्लिश्ट है ठीक है अब देखते हैं ग्रीन अरित करांती के बाद जो केमिकल इंडस्टी है उसने पूरे अदर पार्ट्स में भी एक्स्पेंड किया कोच अधर एरियाज में भी बाद में इसका सिग्निफिकेंट प्रोडूशर बना जीचे करनाटम मदप्रदिश्ट होगे महराथ आसाम बंगाल यह सारे एरिया जो है बाद में जब अग्रिकल्चर ग्रीन रिवलूशन है वहां पर फर्टिलाजर की बहुत जया ज़रूत अधर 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 कर फट सुम्लश यह चा कौनसैट्ट आकिवीटिम बनाने में वह बीइंब हैverse फैक्तरी बनाने में रहे बैस सब्सक्राइब का बहुत ज्यादा कॉंट्रीबूशन है और इस इंडेस्टी मेला सिमिन इंडेस्टी जो रॉम तील चाहिए उसको बहुत बल्की बहुत बड़ा और हैवी होता है जैसे कि हमारे लाइम स्टोन होती है पत्तर से पत्तर को क्या करते हैं सिमेंट परोड़ीश होता है एके वहां से सिलीका हो गया अलुमिनियो मेंगा elfया जीपसं लिके थिको क्या है और क्या चाहिए कोंटी बहुत घई चाहिए है और साथ साथ मेंको ड्राइल छाहिए जिस्से कि यह प्राप्व 12 कॉन्से एरिया में जाधे सीमेंट प्लांट है जै लोकेटड गुजरात बहुत इंपॉर्टन एरिया है क्योंकि गुजरात में पॉर्ट से हमारे कानला पॉर्ट से हमको आसानी गल कंट्री में पेले से में को एक्स्पोर्ट कर सकते हैं तो पहली । na फोर्म है ठीक है और देखते हैं कि independence के बाद आपके इंडिपेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंडेंड की हो गए ठीक है बार आज को समय में देखा जाया है क्य exploding लार्ज प्लांट इंडिया में चोक्ती प्लांट ब्लांट हिंडिया में इंडिया इंडिया में सब्सक्राइब सब्सक्राइब जब हम क्यालिटिय॥ ॐ अच्छी करेंगे तो हमको मार्केट भी पूरे वॉर्लल्ड में अच्छा मिलेका इस मिलेगे एक समय लिए और सिमिनटो एक्स्पोर्ट कर सकते हैं उन अफ्रिका कर सकते हैं सहोथेट मों घ्ला gonna कुछ कुछ effort हमको देना पड़ेगा जिस्चे की domestic demand भी demand and supply भी बढ़े जिस्चे की हमारी industry sustain कर जाए अब हम बात करेंगे करने में बहुति महत्पुर्व मिधा निवाती है एक दुसरे से एक जगह से दूसरे जगह समान को ड्रांस्पोर्ट कर सकते हैं और साथ-साथ पैसेंजर को लोगों को फी एक जगा से दूसरे जगा पहुंचा सकते हैं ठीक हैं इसा करते हैं कि रोड जिस कंट्री में अच्छा हो उस कंट्री के डवलप्मेंट ग्रोथ भी बहुत ही तेजी से होती है जितना तेज रोड उतना तेज आना अमारे कंट्री की ग्रोथ थेगा 1992 में जब अमारे एकानमी का लिबरलाइजीशन हो गया और लिबरलाइजीशन के बाद बहुत सारे इंडस्टी में अमारी डिमांड फॉर वेकल्स इंद मार्केट इस्टुमिलेट हुए और उसका ग्रोथ बढ़ा और क्यों बढ़ा क्योंकि क्योंकि including the passenger car two two will two will a three will a vou सारे इंडस्टी का ग्रोथ हुआ जो भी है two will a three will a four will सब का healthy ग्रोथ हुआ ठीक है क्यूंकि लिबलाइजेशन हो गया अलग अलग कांट्रि लिबर फालीशी बनाए गई जो कि इंड़ेस्टी को सपोर्ट करती थी थी ठीक है पंदरे साल के दोरान देखते हैं लाज पंदरे साल के दोरान में बहुत ही ज्यादा ग्रोथ हुए आटो मबाइल सेक्टर की क्यों क्योंकि डारेक्ट इन्वेस्टमेंट भी बाहर से आने लगा फॉरें डा ऐलेखन लगा फॉरें गरेंट फ्योंकि बात करने लगा अट श करिंग और रांत और आने कुन्पे तुट के आपने लगा culture कंद्रींवेंटल्रेंट की बात करने लगा dicha number ऑद इन्डस्टी को के बहुं एन इंपोर्टेंट सेंटर हैं जो देले गुरगाओं पूने चन्ने कलकता लकनौ इंदो यह सारे जो रिजन है जो आटो मुवाइल सेक्टर के लिए बहुती जादा इंपोर्टेंट एरिया है क्योंकि यहां से अच्छे खाची मार्केट इस इंडेस्ट्री को मिल जाती है जहा पूताAdam में इंडेस्ट्री क Carry Att Navy ऐलेक्ट्रोनिक इंडेस्ट्री के बात करेंगे जम अब इलेक्ट्रोनिक इंड़स्थी अनो बहुत सारें पोलाती यह से नेकए टेलिवीजन भी मातिए टेलिफोन बनाती है यह टीकोन बनाती ना बहुत सारी प्रोड़क्ट अमको इलेक्टोनिक इंडिस्टी आज कल के टाइम में प्रोवाइड करती है मेर इंपॉर्टेंट सेंटर जो है जिसको इलेक्टोनिक कैपिटल उप इंडिया भी बोल जते हैं जो इलेक्ट्रोनिक गोड्स के लिए इंपर्टेंट है मुंबई देली जो भी इंडिया की लार्ज बड़ी सिटी है लगनों को और कता को इंबटू इस आदे इंपर्टेंट सेंटर फॉर्द एलेक्ट्रोनिक इंडिस्ट्री टीक है तो तौन 10-11 में देखते हैं सॉप्टे इंडिया को इंडिया को ही लोकेशन चूछ के जैसे कि बैंगलोर नोयडा मुंगाई चैन्नाई एंड हाइदराबाद और पोले अमेजर इंपक्ट अब इस इंडिस्टी हैज बीन अन्द एंप्लाइमेंट जनरेशन टीक है अभी ये इंडिस्टी का सबसे अची बात है कि ये इंडिस्टी बहुत ज्यादा एंप्लाइमेंट जनरेशन इंडिस्टी है बहुत ज्यादा एंप्लाइमेंट लोगों प्रवाइट करती है ये भी देखनों को मिला कि 30% of the people in this industry are women's लगब वोमेंज को भी बहुत ज्यादा ये इंडिस्टी सपोर्ट करती है 30% एंप्ला प्रोसेसिंग ऐट्सोर्सींग को भी बहुत ज्यादा बढे ऒढ़ा हो गल्या कि जैसा कि एक नाट एन्ट लोगा Show ए ये सारी Ty Flora कामपनी नहीं बनाती हुग यूसको ऐग एंड़ाइट कॉलीत एस ज़रैसिटा gland हर निया एक लॉता फैश सकते हैं तो या सबैंतार точно關 इंडेस्ट्री आउट्सोर्चिंग को भी यह यह इंडेस्ट्री बढ़ावाद देती है ठीक है यह देखे सारे केबल मेनफेक्ट्रिंग फैसलिटी याद IECL रुपनार नैरेन पूर बंगाल यह सारे इलेक्टरणी इंडेस्ट्री हमको देखने का मिलती है ठीक है अब बात करेंगी इंडेस्ट्रियल पॉलूशन and इन्वार्मेंटर डिग्रेडेशन की बारे में ठीक है अब यह स्वभावी बात है कि ग्पोर पश्घंव भाधा फरक्भ परता तो हमको बहुत जरूरत है कि अपने industry को ऐसा setup करें जिसे कम से कम pollution और environmental damage कम से कम हो ठीक है जैसे कि है कि environment को जो industry है हमारे वो क्या करती है कि उसके economic development and growth the increase in pollution of land water and air noise and degradation of environment बहुत ज्यादा देखनों को मिलता है जितने ज्यादे industrial growth होगी उसके management अच्छी से नहीं होगी तो हमको land pollution, air pollution, noise pollution, water pollution और environmental damage देखनों को मिलता है industry are responsible for four types of pollution यहां पर हम देख लेते हैं कोच यह हमारे पास जो industrial regions है इंडिया के software technology park है स्री नगर में यहां पर industry बनाएगी जो location चूज की गई थी उस location में हमाचा प्रदेश की मुमाली आती है यूपी का नुएड़ा आता है राज्थान का जयपूर आता है गुजरात का गांधी नगर मद्द परदेश का इंदोर आ गया महराष्ट का मुंबई एंडपूर है बैंगलोर और मैशुरु रिजन आप कर्नाठक विशाका पत्नम अपांध प्रदेश हैदराबाद अप्ते लंगाना चन्नाई अप्ते मिलनाडू भूबनेशवर ओडिशा कलकत्ता अब वेस्ट मंगान गुगाटी अशाम यह सारे एरिया जो है सब्सक्राइब के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है तो फोर टाइप अब मेजर पॉल्यूशन जैट और वर्जिनेटेट फॉर्म दो एक्टिविटी ऑफ इंडेस्टी आर एर पॉल्यूशन वाटर पॉल्यूशन लैंड पॉल्यूशन और नोइस पॉल्यूशन यह तोड़ा टॉपिक एजी है तो तोड़ा हम इसको फार्ष करकर देख रहेंगे एर पॉल्यूशन क्या होती है जो हमारे एक्टमास्फिर अंडेजारबल गैस होते हैं अना जिसके मलब अंडेजार हमको उस गैसे की जरुवत नहीं होती है उसको हम लों क्या बोलते हैं यह तो अंडेजर्बल कैसे तो हम कह सकते हैं अन वांटेड गैस इपमॉस्फिर अना इसको ओल्ड ऑन था कल्ट मुव मोलशेट जाएस सल्फाइड गार्वन मोलशेड कारवन डायक्साइड टीक है अब यह देखेंगे की एर पोलुशन कैसे होता है चाहिं कर देखेंगे क गैसे निकलते हैं वह हमारे air pollution को contribute करते हैं ठीक है burning of fossil fuels ठीक है big and small factories इससे हमारे air pollution को ज्यादा contribute करते हैं ठीक है इसके बज़े से हमारे एक जो gas leak होने से हमारे बपाल gas tragedy हो गई थी जिसे बहुत सारे लोग मरे थे हुआ पर लिक कर गए थी उस गैस उस गैस का नाम मिथाइल इससाइनाइड है इस सारे गैसे वहाँ पर लिक कर गएते जिसके वैसे वहाँ पर बहुत सारे लोग की जान गए थी साथ साथ लोग साथ अनिमल प्लांट्स बिल्दी और एक्मसियर को भी यह इंपेक्ट करते हैं ठीक है water pollution वटर पॉल्ईशन और्यिक वेस्ट और इन और्गनिक इंडेस्टियल वेट से होते हैं और निगश्ट युखे को डप समने डारेटली डंब कर दिया जाता है जिसके बहुत से हमारे यह वार्टर क्लाविटि डिग्रेड हो जाती है प्लास्टिक को भी हम लोग का करते हैं डम कर देते हैं वाटर बॉडिस में जिचे की वाटर बॉडिस पॉलिट हो जाती है ठीक है थर्मल पॉलिशन देखेंगे जो हमारे वाटर होते हैं जो होट वाटर फैक्टरी में होती हैं क्या होता है कि जब हम इंडेस्टी में होते हैं आप हमको बहुत सारे स्टीम की जब पढ़ती है वह एनर्जी जनेरेट करने के लिए तो जो पॉलिटेट वाटर होते हैं इंडेस्टी से डारेक्ट हम लोग water bodies में डम कर देते हैं, rivers में डम कर देते हैं, जो पोकरे रहते हैं, चोटे-चोटे तलाब होते हैं, उसमें हम लोग ये सारे जो contaminated water हैं, उसको डम कर देते हैं, जिसके वजह से aquatic life पे भी damage बढ़ता है, जितनी मचली हैं, जो पानी के अंदर रहने वाली, जितने भी जिव जनती हैं, उसको इंपेट करती हैं, waste from nuclear power plant, nuclear weapon production facility causes cancer, birth defects and miscarriage, ठीक है, अब क्या होता है कि जो भी nuclear power plant से जो भी radiation निकलते हैं, उससे क्या होता है, cancer होने का बहुत जादा problem होता है, birth defect आजयती है, जो भच्चे पैदा होते हैं, जो भच्चे new one baby होते हैं, उसमें कुछ deformity आती हैं, किसी के हाथ नहीं होते हैं, किसी के पैर नहीं होते हैं, किसी को कुछ नकुछ बेमारी है, हो जाती है, in radiation से exposure में, चींग है न, कुछ बेते हैं, dumping of waste, especially glass harmful chemicals, industrial effluent packaging, salt गार में, render the soil useless, कुछ क्या होता है, कि जो भी हमारे पास unwanted solid waste है, उसको अम लोग डारेक्ट डंब कर देते हैं, जिसके वाशी स्वाइल के quality कराब हो जाती है, उसमें जो water, न, water जो होते हैं, जो contaminated water रहते हैं, वो directly जमीन के अंदर, ground के अंदर, क्या होते हैं, percolate कर जाते हैं, जिससे कि हमारे ground water को भी वो contaminate कर जाते हैं, ठीक है, noise pollution को कह सकते हैं, the unwanted noise present in the atmosphere, is known as noise pollution, क्या करता है, यह बहुत सादा है, यह लोग अंदर irritation provide करता है, anger, anger generate करता है, गुष्य में लोग को रहता है, कान impairment हो सकते हैं, कान बहरे हाद में हो सकता है, हार्ट rate को increase करता है, blood pressure को भी यह बढ़ाता है, और psychological effect भी हैं, कौन कौन से activity हैं, जैसे industrial or construction activity जो होते हैं, उससे बहुत ज्यादा noise होता है, और लोगों को बहुत ज्यादा इन सब चीज़ों से problem होती है, ठीक है, अब यहाँ पर देखेंगे, environmental degradation को कैसे बचा सकते हैं, उसका control कैसे कर सकते हैं, ठीक है, minimum use of water करेंगे, ठीक है, उसकी recycling भी करेंगे, ठीक है, कुछ स्टेजों में, जो भी हमारे polluted water है, उसको रिसाइक्लिंग करेंगे, बहुत ही कम-कम water use करेंगे, rainwater harvesting भी कर सकते हैं, पानी को tank बना के पानी को बचा भी सकते हैं, ठीक है, treating hot water and the appleement before researching to the river, हना, river में, river में, छे में, जो hot water है, हो hot water है, जो contaminated water है, उसका अच्छे से हम treatment करेंगे, उसको क्या करेंगे, उसको recycle करेंगे, reuse करेंगे, उसको अच्छे से, हना treatment करेंगे, before desi charging into the river, सब्सक्रांट में सब πरने करने अधिक जो भी गर्रणों सब्सक्राइब करेंगे ऑसका मुतित सब्सक्राइब प्र चाहरे रहे चैनलकी म Coordinator अधिन्स करेंगे स्क्रीनिंग करेंगे उसका थैसेटिमेंटेशन करेंगे ठीक है, sedimentation का क्या मतलब हो गया, कि उसको जो भी चीजें हैं, उसको हम लेंड फिल करेंगे, जमीन के अंदेगार सकते हैं, ठीक है, तो हम उसका पहले primary treatment करेंगे, mechanical means से, second biological means से करेंगे, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, थीज़ क्या करेंगे, केमिकल फीजिकल प्रोसेस का यूज करके उस वेस्ट वाटर का रिसाइक्लिंग करेंगे जिसके वाइसे उसमें जो हांपुल कंटेंट है वो रिडियूस हो जाएगा ठीक है और क्या करेंगे अब हम लों करते हैं 2 जाद़ जादा मलों अंड़ वाटर का यूज करते हैं उसके बज़ेत से यह आपता है कि हमारे ग्राउंड वाटर को प्राब्लब्स करना को मिलता है असे लिए करेंगे कि जो ग्राउंड वाटर है जितना हम ऑंगराउं से अधाल करना पड़ेगा जो पर्टु क्लेट में जो की एर में हम लोग डिशारज करते हैं जो harmful gases है उसको हमको reduce करना पड़ेगा कैसे reduce करेंगे हम यहाँ पर smoke state लगा देंगे factory में ठीक है इलेक्टो static precipitation लगा देंगे ठीक है फीटर लगा देंगे scrubber लगा देंगे हमको कुछ noise observing material लगाने पड़ेंगे जिसे पर्शना यूज में यह फोन का यूज कर सकते हैं जिससे की noise कम produce हो ठीक है जैसे यह देखें दना वाटर पॉलिशन को कंट्रोल करने के पहले हम यमना रिभर पे एक सीवे ट्रीट्मेंट प्लान्ट लगा हैं जिससे की हम लोग वा जिस ने यह साबित किया है कि हम treatment कर सकते हैं जिसको अंटेपीसी अशनल थर्मल पावर कोर्कॉरेशन ओप इंडिया अनो जिसको आई उसो इंडियन स्टेंडर और्गनाईशेसंट से सर्टिफिकेशन मिला है क्योंसा सर्टिफिकेशन इन्वारमेंटल मैनेजमेंट सिस्ट से इन्वार्मेंट को मैनेज करने का जो सिस्टम है उसमें इसको एक सर्टिफिकिशन मिला हुगा है आई सो से हैं ठीक है क्यों मिला है इनको क्योंकि इन्हों ने अप्टिमम यूटलाजिशन और एक्टुमेंट एडप्टिंग लेटेस्ट टेक्नॉलोजी एड़ अप्ग्र करते हैं जिससे व्याइक से पॉल्यूशन होने का कम चांश होता है ठीक है ना दर्बार्प प्लांट से उसको इन्होंने उसस अज को यूटलाइज किया जैसे अज का यूटलाइजिशन बहुत सारे के असक्ट्शिन एक्रिविटी में आजकल याजाते हैं ठीक हैं इन्होंने बहुत सारे पेड लगा है एफ फरिस्टेशन किया जिसे वह से क्या हुआ कि अब इन्वार्मेंटल डेमेज को इन्होंने कंट्रोल किया ठीक है रिडीशेंग इन्वार्मेंटल पॉलिशन ठूथ ऐस स्पॉन मैनेज्मेंट अइस वटर रिस एकलिंड मिला होता है उसकी रिसाइकलिंग की आना लिकृवेस्ट का online database management for all its power station हमने environment का monitoring कर सकते हैं उसका review कर सकते हैं उसका एक data बना सकते हैं जिससे कि हमको एक example set करने को मिलेगा है कि इस environmental damage को हम control कर सकते हैं ओके next lecture we will going for the study of lifeline of national economy for today that's all thank you